सब्सक्राइब के भी इंस्टाग्राम पे कोई एसा account है जिसका आपको ना ही फास्बूर्ट याद है, ना फ़ोन नमबर याद है, ना ही email याद है और इस account का आप login करने जाते हैं याप से login नहीं हो पाता है तो आज काई वीडियो आपके लिए काफी इंफरमेटिव होने वाला है क्योंकि बहुत सारी उजर के पास ऐसा एकाउंट होते हैं जो कभी create कर लेते हैं या old एकाउंट रहता है और वो अभी के time में लोगिन करना चाहते हैं तो उनको ना ही कुछ पता चल पाता है कि इस एका का एकाउंट लोगिन होता है और प्रोसस के लिए यहां पे हम अपने इंस्टाग्राम में आ गए है और इंस्टाग्राम में आने कबाद यहां पे हम सर्च बार में जाते हैं और सर्च बार में आने कबाद हम उस एकाउंट को पहले सर्च कर लेते हैं और यहां पे देख सक को कैसे लोगिन करना है वो बता देते हैं तो उसके अकाउंट को लोगिन करने के लिए यह प्रुफाइल बाला जो अप्शन है इस पर आपको क्लिक करके रखना है जैसे आप क्लिक करके रखेंगे इस तरह से आपको इंटरफेस मिलेगा सिंपल सा एड इंस्टाग्राम करने के रखेंगे ने के इस तरह से आपके फोन में इटरफेस आ सकता है अगर आपके फोन में फॉर ll आप ऐंड शेचन और n देखनेको मिलता है इस यापको आपने करने के बाद नेक्स्ट इस तरह से आज्टाइगा तो यहाँ पे आने के बाद अब आपको ध्यान देना है उपर आपको कुछ अप्शन मिलेगा डीकवर यूर इंस्टाग्राम पासबोर्ड और उसी के नीचे यूर एकाउंट हैज बिन डिसेवल यहाँ पे आपको क्लिक करना है उपर बाद इस तरह से आजागा और मिलेगा सेब्सक्राइब करने के बाद आपको नीचे नेक्स्ट का अप्शन मिलेगा इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ प्रोसेस लेगा इस तरह से आपको interface मिल जगा तो यहां पे अब आपको क्या करना है कि यूजरनेम को आपको यहां पे फिल करना है यहां पर जो मेरा account था उसका username को हमने type कर दी और इतना करने की बाद आपको नीचे option मिलेगा send login link तो जैसे हम इस पे click करेंगे click करने की बाद इस account पे जो भी email बहेगा इस email का यहाँ पर कुछ code भी देखने को मिल जएगा, इतना करने के बाद आपको आ जाना है, यहाँ से back और back आने के बाद आपको अपने फन में Gmail भला application को ही open करना है, यहाँ पर आने के बाद Instagram के तरफ से एक message भी आ चुका है, हम इस पर click करते हैं, क्लिक करने के बाद उपर आपका यूजर नेम देखने को मिलेगा लोगिन और ये स्टोरी और पासबॉर तो अगर आप ड Honors लोगिन करना चाहते हैं तो आप उपर बलॉपसंट पे क्लिक कर सकते हैं यहाँ पे हम अपने profile पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे username देख सकते हैं ना ही मुझे password याद था ना ही phone number और email कुछ भी याद नहीं था अफिस सिंपल सा प्रोसेस था तो उम्मीद है कि यह वीडियो आपको पसंदा होगा इसी तरह से इंफर्मेटिव वीडियो के लिए हमारे चनल प्यार पी टिक को सब्सक्राइब करें विलता है नेक्स्ट वीडियो